खुच निगा थी से बिसल्म के को रुख भूखता के हुझ मैंडरी टेरि चरी टमेटो गड्स में वाता है पो जखते हुझ के लिए रहनी हुझाइथ किसी को भी माली वगारा किसी को बिलाने की जोपनी है मेरे पास सारी चीज़े इसी बॉक्स में है तो मैं इसको खोल के आपको दिखा पन कर रहे हैं और इसमें सारी चीज़े हैं और देखिए सबसे पहले इसमें क्या निकलता है सबसे पहले आता है और गैनिक पॉट मिक्स ज यह पॉंट मैं नीचे मोल दिये हुआ है जिसके लिए हमें कोई भी भी बानी ही होificación है और साथ इसकी एक प्लेट भी से कि अगर आप घर में भी अंदर भी लगाते हैं किचन के पास भी लगाते हैं तो आपकर जो भी पानी आप इसमें डालेंगे वह भार नहीं जाएगा प्रेट में आ जाएगा तो यह बहुत इच्छा लग रहा है पॉट भी और इसके साथ आते हैं हमें यह नैचरल किया गया है कि इन बॉटल्स को इन पॉट में कैसे चीजे डालनी है कैसे बॉट मिक्स को कैसे डालना है और कैसे बॉटल्स के स्प्रेय लगा के स्प्रेय करना है तो सारे इंस्ट्रक्शन से इसमें दिया हुआ है उसके बाद आता है यहां पर कैसे हमें सो करना है उस उनको सीट्स को इस सब इंस्ट्रक्शन से उसमें सारी दी गई है और उसके बाद इसमें आते हैं ये बैकेट्स जिसमें हैं ये अज हवावी बहुत चल रही है इस मौसम भी वेदर भी इतना चेंज हो चुक है इसमें आती है ये ये कॉइं की तरह बनी होते हैं और इसमें इसे बोलते हैं कोको पिट बोलते हैं ये हमारे जो भी हम जब पॉट में मिक्स डालेंगे उसके बीच में मैं आपको डाल के दिखाऊंगी ये ग्रो करने में सीट्स को बहुत है और बहुत जल्दी ग्रोथ होती है ये है कोको पिट और उसके बाद आते हैं ये ये सीट्स ये हैं इसके सीट्स ये सीट्स हम डालेंगे पॉट में है कि है है अजा है जाले है है और यह है नीट्रीशन पाउडर यह भी हमें जब हमारे पॉट में सब कुछ हम वो डाल देंगे सेज लाटेंगे उसके बाद इसने इशिक अंट कर blij हम इसके ग्रोब के लिए इसको जल्दी से ग्रो करेगा हमारा प्लांट तो उसके लिए तो चलिए फिर जल्दी से स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम इसे कट करते हैं कॉइन सी जगा बना लिए मैं तो कॉइन साइस की जगा बना लिए सेंटर में यहां पर हम इसको फिक्स कर देने यहां पर फिक्स कर दी है यहाँ पर डाल दिया है, इसको मिट्टी में और यहाँ पर मैंने एक जगा बना दी थी, थोड़ा साइट करके मिट्टी, तो और्गैनिक मिक्स, उसके बाद हम यहाँ पर डालेंगे थोड़ा सा पानी, इसमें सबसे पहले हम आदा ग्लास पानी डाल देंगे, ज्यादा पान कि निकल रहे हैं कि बहुत चोटे-चोटे सीट्स हैं इसको हाथ भी ना लगाएं इसकोशिश करें सारे सीट्स इसके अंदर चले जाये तो सीट्स जा चुके हैं यह हमने सीट्स इसमें डाल दी है और अब मैं इसे ऐसे ऐसे थोड़ा सीट्स को दबारी हूं और यह इसकी स्प्रे बॉटल लेकिन इसको मैं तब करूंगी यूज जब इसको मैं थोड़ा सा ग्रोग करना स्टार्ट हो जाएंगे प्लांट कोई भी कीरे वगएर ना लगे तो उसके लिए हम भी यूज करें हैं जिसके तो हम इसे स्प्रे की तरह स्प्रे बॉटल बना लेंगे कि मेरे और भी प्लांट में बहुत यूज हो जाएगा तो मुझे बढ़ा अच्छा लग रहा है यह वाली चीज तो कि मैं अपने और प्लांट को भी से अच्छे से ग्रोग करा लिए तो इस तरीके का य प्लांट करेंगी और उसके अंदर उसके निट्रीशन को मनाए रखेंगी जिसकी वजह से मेरे प्लांट में जो फूर्ट करेगा वह भी बहुत निट्रीशियस होगा और मैं तो और जितने भी प्लांट जाना उसमें भी यह जरूर डालूंगा दो बॉटल साइज की यह न मुझे जरूर बताईएगा कमेंट सेक्शन में थैंक यू सो मच पूर वाचिंग अस